हेलो व्यूअर्स, zaika India Ka यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए मीठी पूरी की रेसिपी लेकर आए हैं। इसे गुजरात में सुवाड़ी या फिर खरखरिया के नाम से जाना जाता है। डेली और वीकेंड स्पेशल रेसिपीज़ के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें। सुवाड़ी बनाने के लिए हमने 250 ग्राम मैदा लिया है। इसमें हम 2 चुटकी नमक ऐड कर देंगे और ऐड करेंगे 4 tbsp घी। साथ ही में ऐड करेंगे 1 tbsp सफ़ेद तिल। इन सबको पहले हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इस तरह से हम आटे को हाथ में लेकर देखेंगे। इस तरह से जब ये बाइंड हो जाता है तो इसका मतलब ये है कि हमने इसमें जो घी का मोन ऐड किया है उसकी क्वांटिटी बिल्कुल परफेक्ट है। अगर आटा इस तरह से बाइंड ना हो तो आप इसमें थोड़ा सा घी और ऐड कर दें। साथ ही में हम इसमें ऐड करेंगे 5 tbsp पिसी हुई चीनी। अगर आपको ज़्यादा मीठा पसंद हो तो आप चीनी की क्वांटिटी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग बढ़ा भी सकते हैं। अच्छे से इसे मिक्स कर लेंगे। अब सुवाड़ी का आटा लगाने के लिए हमने यहाँ पर 1 कप गुनगुना पानी लिया है। पानी हम इसमें थोड़ा-थोड़ा करके ऐड करेंगे और इसका आटा लगाकर तैयार कर लेंगे। देखिए, इसका आटा लगाने के लिए आप यहाँ पर गुनगुने दूध का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। सुवाली का आटा हम ना ही ज़्यादा सॉफ्ट रखेंगे और ना ही ज़्यादा हार्ड रखेंगे। इसका मीडियम आटा लगाकर तैयार करेंगे। आटा गूंथने के लिए हमने 1 कप गुनगुना पानी लिया था, लेकिन सिर्फ आधे कप पानी का इस्तेमाल किया है। अब इस आटे को हम 5 मिनट का रेस्ट देंगे। यहाँ पर आटे को रखे हुए 5 मिनट हो चुकी है। इसमें से हम सुवाड़ी बनाकर तैयार करेंगे, लेकिन उससे पहले हम इसे 1 से 1.5 मिनट तक अच्छे से मसल लेंगे। तो हमने जो आटा लगाकर रखा है उसमें से हमने इस साइज़ की लोई बना ली है और इसमें से हमें पतली पूरी बेल कर तैयार कर लेनी है। अगर आपको ज़रूरत लगे तो आप रोलिंग सरफेस पर थोड़ा सा तेल भी अप्लाई कर सकते हैं। इस तरह से जब हम इसमें से पूरी बना रहे हों तो बाकी के आटे को हम कपड़े से या फिर ढक्कन से कवर करके रखेंगे ताकि आटा जो है वो ड्राई ना हो जाए। हमने जो आटा लगाया है उसमें से हम इस साइज़ की सारी पूरियाँ बेल कर तैयार कर लेंगे और इनको फ्राई करने के लिए हमने तेल अच्छे से गर्म कर लिया है। अब हम गैस की फ्लेम को लो कर देंगे और इसमें एक एक करके सुवाली ऐड करेंगे। देखिए, इनको फ्राई करते वक्त हम गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो रखेंगे और जब हम इनको ऐड कर रहे हों तब भी गैस की फ्लेम को लो ही रखेंगे, क्योंकि सुवाली जो है ये फूली हुई नहीं होती, इसमें थोड़े से बबल्स ज़रूर होते हैं।
इसकी साइड्स को चेंज करते हुए हमें इसे दोनों तरफ से गोल्डन होने तक फ्राई करना है। तो इस तरह से गोल्डन होने तक हम इनको तेल में लो फ्लेम पर अच्छे से फ्राई करेंगे। इससे ज़्यादा हम इसे फ्राई नहीं करेंगे, नहीं तो इसका कलर डार्क ब्राउन हो जाएगा। बाकी की पूरी को हम इसी तरह तेल में लो फ्लेम पर गोल्डन होने तक फ्राई करेंगे। देखिए इस तरह से जब आप इन पूरियों को बना लें तो अच्छी तरह रूम टेम्परेचर पर ठंडा करने के बाद किसी एयर टाइट कंटेनर में रख कर 15 से 20 दिन के लिए स्टोर भी कर सकते हैं। तो खाने के लिए तैयार है सुवाड़ी या फिर खरखरिया। इसे तिल की मीठी पूड़ी के नाम से भी जाना जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबाएं।